सो, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करने वाला हूँ लाइव स्ट्रीमिंग के वॉच टाइम काउंट के बारे में, क्योंकि लाइव स्ट्रीमिंग से रिलेटेड आप में से काफ़ी सारे लोगों के सवाल आते रहते हैं कि अगर हम अपने YouTube channel पर लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं और लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान हमें एक भी व्यूज़ नहीं आते हैं, यानी हमारी लाइव स्ट्रीमिंग पर हमें जीरो व्यूज़ आते हैं, तो क्या उस केस में लाइव स्ट्रीमिंग का वॉच टाइम हमारे YouTube channel पर अपडेट होगा? क्या वह वॉच टाइम हमारे YouTube channel पर मोनेटाइजेशन थ्रेशोल्ड के लिए काउंट होगा कि नहीं होगा? इसके अलावा काफ़ी सारे लोग मुझसे ये भी पूछते हैं कि लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान हम जो भी वीडियो की लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, अगर लाइव स्ट्रीमिंग जब हमारी खत्म हो जाती है उसके बाद यदि हम अपनी लाइव स्ट्रीमिंग वीडियो को डिलीट कर देते हैं तो यहाँ पर क्या उसका जो वॉच टाइम हमें लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान मिला था वो वॉच टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पर काउंट होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो है हम इन्हीं दो टॉपिक के बारे में मेनली बात करने वाले हैं। सो अगर आपको भी इन दोनों में से किसी भी टॉपिक पर इंटरेस्ट है या फिर अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग के वॉच टाइम काउंट के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हैं सो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा काम की होने वाली है। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो दोस्तों मेरा नाम रिको, आप देख रहे हैं TechRiko. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम अपने YouTube channel पर जब भी लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान हमें दो तरह से वॉच टाइम हमारे YouTube channel पर जो है वो काउंट होते हैं। यानी एक तरह से कह सकते हैं कि हम लाइव स्ट्रीमिंग जब भी करते हैं अपने YouTube channel पर तो उससे हमें डबल वॉच टाइम मिलता है। यहाँ पर बात करें अगर सबसे पहले वॉच टाइम की, तो जब हम अपने YouTube channel पर लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे होते हैं उस दौरान हमें जितने भी व्यूज़ आते हैं, उस वक्त जो भी ऑडियंस हमारी वीडियोज़ को देखती है और जितनी देर तक देखती है उतना ज़्यादा वॉच टाइम हमारे YouTube channel पर उसका अपडेट होता है। इसके साथ साथ जब हम लाइव स्ट्रीमिंग वाली वीडियो को अपने YouTube channel पर बाकी अदर वीडियोस की तरह एज अ पब्लिक पब्लिश कर देते हैं, उसके बाद उस वीडियो पर जो दोबारा फिर से व्यूज़ आते हैं उस व्यूज़ से जो भी हमें वॉच टाइम मिलता है वो अलग से हमारे YouTube channel पर काउंट होता है। तो इस तरह से दो तरह के वॉच टाइम जो है वो हमें लाइव स्ट्रीमिंग वीडियोस से मिलते हैं। अब यहाँ पर कुछ लोग का सवाल होता है कि अगर लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान हमारी यूट्यूब वीडियो पर कोई व्यूज़ ही नहीं आए तो उस केस में वॉच टाइम का क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, बहुत ही सिंपल बात है। अगर हम बात करें वॉच टाइम की, तो यहाँ पर जो वॉच टाइम शब्द का मतलब है वो ही यही होता है देखे जाने का समय। तो लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान आपकी ऑडियंस आपकी वीडियो को कितने ज़्यादा लोग देखते हैं, कितनी ज़्यादा देर तक देखते हैं, जो भी देखे जाने का समय होता है उसी को वॉच टाइम काउंट कहा जाता है। तो इस तरह से अगर आपकी लाइव स्ट्रीमिंग वीडियोस पर अगर आपको जीरो व्यूज़ आ रहे हैं या फिर आपकी लाइव स्ट्रीमिंग वीडियोस को कोई देख ही नहीं रहा है तो आपको उससे बिल्कुल भी यहाँ पर वॉच टाइम प्राप्त नहीं होने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करें अपने सेकंड क्वेश्चन की, जो कि ये था कि अगर हम लाइव स्ट्रीमिंग के बाद अपनी वीडियो को बाकी अदर वीडियोस की तरह पब्लिश ना करके अगर उसे सीधा डिलीट कर देते हैं तो उस केस में वॉच टाइम का क्या होगा। तो इसका बहुत ही सिंपल आंसर है। कुछ ही टाइम पहले यूट्यूब ने लाइव स्ट्रीमिंग के वॉच टाइम को लेकर एक अपडेट दी थी, जिस अपडेट में यूट्यूब ने ये बिल्कुल क्लियर कर दिया था कि अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं और लाइव स्ट्रीमिंग करने के बाद आपकी जो लाइव स्ट्रीमिंग वाली वीडियो है अगर आप उसको वीओडी वीडियो में कन्वर्ट नहीं करते हैं, यहाँ पर वीओडी का मतलब है वीडियो ऑन डिमांड, यानी आपकी यूट्यूब चैनल पर जिस तरह की बाकी वीडियोस होती हैं उसी तरह अगर आप अपनी लाइव स्ट्रीमिंग वाली वीडियो को भी अपने यूट्यूब चैनल पर एज अ पब्लिक वीडियो उसे आप पब्लिश नहीं करते हैं तो लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान आपने जितना भी वॉच टाइम उस वीडियो से गेन किया था वह सभी का सभी वॉच टाइम आपकी यूट्यूब चैनल से यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका सिंपल आंसर यही है कि अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग वीडियोस को बिना अपने यूट्यूब चैनल पर पब्लिश करें अगर उसे डिलीट कर देते हैं तो उससे आपको किसी भी तरह का कोई भी वॉच टाइम नहीं मिलेगा। जो वॉच टाइम आपको मिला था वो भी यहाँ पर आपके यूट्यूब चैनल पर अपडेट नहीं होगा, वह भी वीडियो के साथ ही यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। दोस्तों ये थे दोनों ही सवालों के जवाब। आपको वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताएं, अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।